एक्सल साइस की शर्ट चाहिए जी दिखाता हूँ यह देखिए पैक कर दो यह लो पैसे काउंटर में दे दीजे साब पैसा भर के बिल ले करा हूँ अरे वाह सहाब आप यहाँ नमस्ते साब कैसे हो ठीक हो ना भाई आपकी दूआ से ठीक ही हूँ यह मेरी पत्नी है यह मेरी बेटी नवस्ते बेंगी देवहार आने वाला है ना दामाद यह भी आने वाले है इसलिए कपड़ों की शॉपिंग कर रहा हूँ दामाद के लिए मेरी बेटी ही कपड़े पसंद करती है इस जनरेशन का टेस्टी कुछ अलग है अ और मैंने सुना था आप अपनी छोटी बेटी के लिए रिष्टा देख रहे हैं। मैंने आपकी बेटी के लिए एक अच्छा लड़का कर दो कर दो जुदाः हो कि अारी हो भड्यारा हो फस्टेले भाला हो फस्मादा जिआए कर दो कि लिग साइए प्राइए कर दो कि एड़ार कर पर दोस्तेश नहां। तो, कर दोब दोग्दो का अच्चाम है? मैं यह नाया यह शनी तेट कैसी थी जले किस लगवाल? किस लेड़ा है सिर्वाल है? किस लेड़ा है बाल ज्वेच विद्वाल है? कर सकता है ना कॉमन सेंस नहीं है क्या प्रॉब्लम है यह स्टार्ट नहीं हो रही है ठीक है बैठो बैठो पिल्कुल हीरो है क्या कहां स्कूटी अब तो बाइक पूरी पीक अप लेगी ना वह तो चलाने वाले पर डिबेंड करता है ना मुझे क्या मैं तो बराबर ही चलाता हूं आप पता है इसलिए तेरी बाइक तेरा हाद चोड़ कर किसी और के पास जाती नहीं चल जा क्यों बे शीवा और यहां नाय ड्यूटी है इसकी इसलिए पड़ा है क्यों रात को लगता है खास ड्यूटी करता है वो ड्यूटी मैंने कपके छोड़ दी है ज्यादा बख बख किया ना तो इस रॉट से तेरा थोबला तो डालूंगा इस व्यूटी के दुकान पर सारी के सारी रॉट मेरी ही है यदुम्हां अ को यह तो अरूंडर है यह कौन है जो आधि गारी को दख का मार रहा है याँ आप फस्ताही में देखना हूँ याँ हाई फ्रेंड्स हाई हाई इसकी स्कूटी में कुछ प्रॉब्लम है जरा देखना यहां बहुत सारी बाइक की प्रॉब्लम है पहले वो सब ठीक करनी है इसे बलो छोड़ के जाए बना दूगा ठीक है तो मुझे थोड़ा सा काम है बात में मिलते है और मैं हाँ आटो से चली यहां अब तुम्हारा नाम कुंदना कुंदना तुम लोग कॉन हो हम सब उसके बेस्ट फ्रेंड है तुम अपर मचूटा है वार करोगा है से प्रेंड के नाम कैसा आथ सिर्फ प्यार नोश्मिलो के संप्रावट सों तुम्हारा बहुत ही सूपर टेस्ट है लेकिन मेरा दोस्ट जो है वो थोड़ा टिपिकल केस है कोई नया तरीका इस्तिमाल करो शायद पट जाए हाँ अरे भाई अरे एक जाए पिलाना तुम्हारा दोस्ट सिर्फ टिपिकल ही नहीं मेंटल भी है इसलिए मैं खुद मेंटल होकर ट्राइ कर रही हूं अरे रुकना यार का फ्यार अरे क्या करिया रुकतो सही अरे रुकना पुल्दा आँ तु ही समका सुख करता और तु ही समका दुख हरता तु ही तु ही तु ही समका सुख करता और तु ही समका दुख हरता तु ही समका सुख करता और तु ही समका दुख हरता तु ही समका सुख करता तर्वमंगल मांगल देशे सर्वार्थ साधिके आर्थी लोले बटा बहन जी आर्थी ले लिजिए वह लड़की कौन है यह बैंक मेनेजर के बेटी है बैंग जी आपको क्या चाहिए शर्स दिखाना किसके लिए क्यों जिसके लिए चाहिए नहीं कहूंगे तब तक दिखाओ के नहीं तक दिखाओ नहीं साइज का पता नहीं चलेगा तो कैसे निकालेंगे साइज तो उसका साइज क्या होगा उसी के साइज की कोई अच्छी सी शट दिखाओ हमारे दुकान में सब आपको अच्छा ही मिलेगा इसलिए तो मैं यहां आई हूँ यह कैसी है सिर्फ साथे तीन सुल पै कुछ मेरी र आपका रेंज ज्यादा मत बोलो ठीक है जो काम बोला है वही करो हां इससे साइड में रखो अब इससे मैचिंग कोई जीन्स दिखा दो साइज कितना है साइज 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 का साइज 32 है यह ओके है जी आ और जैंस क्या पहनते हैं हां समझ गया मैचिंग चाहिए अभी तुम्हें क्या समझाया था एक्स्ट्रा मत बोलो गुड़ पैक करो कि क्या करें हम ही फिक्स हो गए है विल बना दो है है हेलो है है क्या है क्या है यह किसके लिए तुम्हारे लिए क्यों क्यों कि यह मुझे बहुत पसंद है मुझे भी पसंद होना चाहिए इतनी खुबसूरत लड़की को कोई पसंद नहीं करता ऐसा कोई फूल ही कह सकता है इससे पहले तुमसे किसी फूल ने कहा था कि तुम खुबसूरत हो क्या तुम खुबसूरत नहीं हो कि यह पबड़ो और जाओ तुम खुबसूरत नहीं हूं क्या मैं खुबसूरत नहीं हूं बता ऐसा उस नहीं कहा है मेरे फेस में क्या कमी है बता लेकिन उसकी नजर में तुम्हारा फेस खुबसूरत नहीं है फिर रुक लड़की ऐसी होती है और लड़का ऐसा होता है बस ऐसे होता है अब एकॉर्डिंग टूद लड़के दो टाइप के होते हैं टाइप वन फिगर चाहे जैसा भी हो उसका चेहरा अकर्शक होना चाहिए टाइप टू चेहरा चाहे जैसा भी हो फिगर शिक्स पैक वाला होना चाहिए कोई भी लड़का कमेट की बिना रह सकता है क्या हम लोग है यह मर्दों की बात करिए तू बैठ जा मतलब तुम डाल सकती हो क्या तू ज्यादा बोल मत वरना तुझा ही कट कर दो क्या करोगी जीब बेटा अहां यह क्लेर्टी अच्छी है चुप रहो कुंधना तुम्हार बात सही है लेकिन लेकिन क्या लड़के को टेंप्ट करने के लिए चुपाने वाली चीज चुपानी चाहिए दिखानी वाली चीज दिखानी चाहिए अब मैं समझ गई अरे रोकी स्टॉक आया क्या क्या है मुझे क्लेरली देख लो मेरा फेस मेरा फिकर क्या तुम्हें मैं अभी कुपसरत नहीं दिखती हूँ ए चलो अटो मैं नहीं हचूंगी मुझे अभी इसी जगे पता चलना चाहिए कि मैं तुम्हें पसत हूँ या नहीं नहीं मैं तेरे पीछे पड़ी हूँ इसलिए इतना घमन दिखा रहा है ना लड़कियों की आबारी कम हो रही है और तुम्हें से दूल जा रहे हो तुम्हें जिल्तेगी भाई मेरे जैसी कोई लड़की नहीं मिलेगी समझें भीवकूफ नहीं का मतलब लड़के दो तरह के होते हैं ना फिगर कैसा भी हो पर फिगर अच्छा होना चाहिए मेरा फिगर दोनों ही अच्छा है ना पर तुम्हें क्या प्राब्लम है तीसरे तरीके के भी लड़के होते हैं जो मन का भाव देखते हैं मेरे अंदर कोई खोच है गया आई हेट यू आई हेट यू आई हेट यू आई हेट यू गलिए अंदर क्या हुकत geht लूंदर के शाई हेट यू मेर झाल झाल और कितने दिने से लाइफ में कुछ बातें भूलनी नहीं चाहिए और कुछ बातें याद नहीं रखनी चाहिए मैं बाप हो उसका आखिर जी रहा होना मेरी बात सुन छोड़ दे सब उसे छोड़ने के लिए वो कोई जान नहीं है वो प्यार है तो ही सब का सुख करता और तो ही सब का दुख हरता तो ही तो ही सब का सुख करता और तो ही सब का दुख हरता तो ही सब का सुख करता और तो ही सब का दुख हरता तो ही तो ही सब का सुख करता तुम्हारा नाम कुंदुना है ना जी आउंटी जैसा नाम है बिल्कुल वैसी ही हो तुम जब मैंने तुम्हें फर्स टेम देखा था तब तुम मॉडर्ण ड्रेस में दिखी थी मुझे पसंद नहीं आया बात में तुम्हारा गाना सुनकर मैं तुम्हारी बड़ी फैन हो ग तुम्हारी परसनल बाते पुछना नहीं चाहती हूं मैं वैसे अगर तुम बताना चाहोगी तो मैं जरूर सुनगी अगर ना बताओगी तो मुझे फील नहीं होगा क्यूंकि मैंने बताया ना तुम्हें कि मैं तुम्हारी फैन हूं कुछ नहीं आंटी चुटा से डिस्ट आपको कैसे पता चला आपको कुछ नजर आया पगली कही कि खुबसूरत दिल को देखने के लिए आखों की जुरत नहीं होती खुबसूरत मन की जुरत होती है हाँ आंटी उसकी पास मन ही तो नहीं है वो कौन है वो एक स्टूपेड है आंटी अपने अपको होश्यार समझता अपने अपको होशया समझता है style भारता है बात तो भाई है ना आणटी कोई लड़का ही लड़की को चुन सकता है क्या ऐसा क्यों, लड़की लड़की को नहीं चुन सकती अगर पसंद करती है तो वो लड़की चीप हो गई लेकिन है कौन वो शैटान माव चलो जल्दी मेरा बेटा आ गया इस छोकरी को जानती हो? उस छोकरी को नहीं उस लड़की को कहू वही तुम उसे जानती हो क्या? क्यों? तुम उसे जानते हो? वो एक पागल लड़की है माव चलो इतना खुबसूरत दिलवाली खुबसूरत लड़की मिलना कितना मुश्किल है कुंदना बहुत अच्छी लड़की है राधिका आंटी के घर के बाजू में रहती है उनके फैमिली भी बहुत अच्छी है और सबसे इंपॉर्टन बात यह है कि वो लड़की तुम्हें बहुत पसंद करती है अगर तू खुश नहीं है तो मैं भी खुश नहीं रह सकती और खुशी से मर भी नहीं सकती मां कैसी बाते कर रही है मां हो ना जब भी मैं तुम्हें दुखी देखती हूँ तो मेरी जिंदकी का एक दिन कम हो जाता है मां प्लीज मैं तो तुम्हें सिर्फ और सिर्फ खुश देखने के लिए ही जिन्दा हूँ वाल स्थिर्फ और स्थिर्फ दू दुम्हें फसे उड़ सिर्फ रिए चता हुशी तूची मेरा स्थिर्फ तुम्हें जद थ्योचे है हम बोलो मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ ठीक है यह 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 मैं तुम्हें क्यों पसंद आया है मुझे नहीं पता तुमने यह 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 करती हूं तो मेरा जवाब तो सुनते जाओ हेट से ही लव पैदा होता है और लव से हेट होता है सो दुन एक ही हुआ ना मुझे तो क्लारटी है तुम्हें कोई क्लारटी है या नहीं बताओ क्यों बताओ तुमने मुझे मारा क्या तुमने मुझे मारा ठीक है तो तुम्हें काम करो मुझे भी मारो दोनों बराबर हो जाएगा वाव यह सब मेरे लिए नहीं तुम्हारे बगल में जो स्वीट है उसके लिए शो जाब यह क्या सड़न यह हैदराबाद का ट्रीप किस लिए वहां मेरे एक इंटर्व्यू है क्यों क्यों का क्या मतलब बीटेक करने वाले इंटर्वी नहीं दे सकते बिना इंटर्व्यू के कोई जोब नहीं मिलेगी जोब किस लिए क्यों तुम मुझे अपनी दुकान में जॉब देने वाले हो हां हां हेई शिस किरे या टू नाइट्स और वन डे पैकेज खत्म होते ही परसों सुबह में यहां रहोंगी ठीक है ना हाँ आड टुम्सक आड टू नाइट्स रहोंगी टुम्हाँ अपनी अवना है या हाँ सफ्कून्द और वार में यहां को जोशती रहूंगी तुम्हाँजूजुण। 50,000 को अपनी तुम्हाँश। I'll do back soon, okay? ये सब क्या है? टू नाइट्स, वन डे पैकेज, मतलब 36 हार्स, 2160 मेंट्स, 129,600 सेकंड्स, हर सेकंड्स, मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा. मैंने कहा था ना, तुम्हारे बाजू के सीट वाले के लिए खरीदा है? झाले के लिए वाले के लिए अचा तुम्हारे लिए वाले के साथ हाथ है? कृण İ एक पतला सा लंबा सा लड़का खढ़ा था उससे देखा अपने कहा चले गए थे तुम किंड़ी टेंशिन होगी थी मुझे पता थे तुम्हें असी कोई जाता है विन पीलिना मुझे बताए कहां चले गए थे, पता कर दो जाना चाहिए था ना बताओ ना तुम्हारे लिए चार मिनार से यह छूडिया ले आया हूँ छूडिया के भी कि राइज वाइज मुझे यहां क्यों बला है नमस्ते मेडम, मेरा नाम सुर्या, उसका नाम स्वामी, इसका नाम चादु और इसका नाम में शिखा नमस्ते, क्या हुआ ऐसे तुम्हे मुच्छे आई है ना मतलब तुमे मुच्छ वाला फ्रेंड मिला है ना इसलिए हम लोगों को नहीं पहचांती इसलिए मैंने परिचे करवा दिया तुम उसकी मुच्छे क्यों चलते हो, खुद मुच्छ उगालो ना मुच्छ आनी भी तुचाहिए कुछ नहीं ऐसा लगता है तुम शायद हमें भूल गई हो इसलिए फील हो रहा है मुझे लगता है तुम हम लोगों से दूर जा रही हो ओके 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 आज का पूरा दिन तुम लोगों के साथ रहोंगी चीक है अबी लेट्स को तुम मुझे पसंद नहीं है एक्चली आज मैंने दूसरे प्रोग्राम का प्लान किया है इसका शीरशक है इंतजार कर रहा है आने वाली बारिश की पहली बून का इंतजार कर रहा है किसान भाव कम होने का कर रहा है इन्सान पूरी दुनिया नतजार कर रही है शांति के लिए और मन इंतजार कर रहा है परम शांति के लिए ठीक वैसे की कविता के लिए आप लोग इंतजार करें लग रहा हो तो इसमें भी अच्छा किक है अगर तुम कॉंसेंट्रेटली सुनो तो बहुत अच्छा लगेगा तुम है उधार देखो लगता है पार्क और सिनेमा कम पढ़ गया है जो इधर चलिया है बेशराम लोग उन लोगों क अगर तुम साथ हो तुम मुझे लाइफ में कुछ नहीं चाहिए अगर तुम मेरे साथ नहीं तुम मुझे लाइफ में कुछ नहीं चाहिए अगर तुम मेरे साथ नहीं तुम मुझे लाइफ में चाहिए अगर तुम मेरे साथ नहीं तुम मुझे एसी लाइफ नहीं चाहि तुम्हारी वज़े से यहीं पर कोई जॉब नहीं कर सकती हो क्या है इस गाव में कौन सो जॉब मिलेगा तुम्हारी शॉप में से शॉप में से जॉप करूं करूं क्या तुम्हारा जाना पसंद नहीं है तो उस दिल मुझसे क्यों नहीं कहा तुम्हें हर्ठ हो ज़ाता इसलिए अब मैं हर्ट नहीं हो रही हूं क्या Cocktail में इसलिए उस दिल मेरे लिए इतना फील कर रहे थे मुझे चोड़कर एक बल भी नहीं रह से टिते मैस मैं सोच रही थि ल इतनी चोटी हो गई है आज इंटेनेट 3G फोन्स इनसे दूरी का पता ही नहीं चलता दूर रहना अलग बात है और साथ में रहना तो उससे भी अलग बात होती है समस और चैटिंग तो घंटे में हम एक बार तो करते ही है बाद में दिन में एक हो जाता है धीरी धीरी तो वह भी फेड़ा उट हो जाता है आउट उससी बात का नो में जॉब नहीं होता है इतना ही नहीं असल में लव मेरिजस क्यों फेल हो जाते हैं पता है तुम्हें जब प्यार में होते हैं तो दिन में दो तीन घंडे साथ में रहते हैं उस समय किसी बाद का नो में जॉब नहीं होता है सब यस ही होता है आइस्क्रीम कहा तो आइस्क्रीम, सिनेमा कहा तो सिनेमा, अपनी पूरी हैपी लाइप सामने रख देते हैं, और शादी होने के बाद पता चलता है, कि दोनों तो एड़्जस्ट हो ही नहीं सकते हैं, इसलिए, मैं तुम्हारे साथ जीवन का हर पल भीताना चाहता हूं, I am very practical एक बार क्या पाजाए तो बस सारा काम तमाम हो जाता है, वरॉन, क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है, वरॉसे का कोई सबाली नहीं है कुंदना, इनफ वरॉन, इनफ, मुझे रोना आ रहा है, लाइफ टाइम रोने से तो अच्छा है, अभी तुम चितना चाहिए उ मतलब मैं कॉंप्रुमाइज कर लू ना, कन्विंस कर लो, नहीं होई तो, लव से ज्यादा तुम्हें तुम्हारा जॉब इंपोर्टन्ट है तो, आगे तुम्हारी मरसी, तुम्हारा ये बीहेवियर मुझे पसंद नहीं है, मैं जानता हूँ ये बात, तुम्हें सिंसियरली प्यार करने वाले की कोई ज़रूरत नहीं है, वो लड़का तुझे पसंद था ना, हमें भी पसंद आया, इतनी दूर आने के बाद ठुकरा ना, ये कोई बच्चों का खेल समझी तू, डादी, प्लीज, आप तुम ममी को समझाईए ना, देखे जी, अब भी आप इसका सपोर्ट करेंगे, तो मैं आप चुप नहीं बैठूँगी, मानता हूँ तुम्हारे ममी के बोलने के तरके से तुम्हें प्रॉब्लम है, लेकिन वो सच तो बोल रही है, क्या है डादी, आप भी, देखो बेटा, अगर तुम मेरी जगह होती, तो तुम भी यही सोचती, वरुण को तुम ने पसंद किया, उसे तुम्हारे युएस जाना पसंद नहीं है, तो दूसरा जॉब ले लो, अरे, अरे, प्रॉब्लम जॉब का नहीं है डाडी, औरेक्ट है, प्रॉब्लम जॉब का नहीं, तू है, तू है प्रॉब्लम, नहीं, problem वो है, he is too possessive, मुझे तो शक होता है कि उसके अंदर प्यार है ही नहीं, शायद वो प्यार के लायक ही नहीं है, उसके अंदर शक और भय है ओके, ओके बिटा, वरुन से एक बार openly बात तो करो, मुझे पता है उसे openly बात करो कि तो सारी problem solve हो सकती है, अगर सच में यही problem है, तो फिर तेरा decision सही है वो कभी problem नहीं हो सकता, बलकि problem को face करता है वो, create नहीं करता आप कौन है? बाफी चाहता हूँ, आपकी permission के बिना अंदर चला आया, माफ कीजेगा, मेरा नाम राओ है, प्रीती का फादर प्रीती कौन है? वरुन जिससे प्यार करता था जिस वरुन को तुम जानती हो, वो अब ऐसा क्यूं है? उसकी पुरानी जिन्दगी के बारे में, तुम नहीं जानती मैं पहले उससे नफरत करता था पर बाद मैं उसे पसंद करने लगा लेकिन तुमने पहले प्यार किया और आप नफरत कर रही हो लेकिन जब वो किसी से प्यार करता है तो उससे नफरत कभी नहीं करता है क्योंकि वो सिर्फ, सिर्फ प्यार करना जानता है क्यों हर बार तो बीच में बैठती है ना पर आज से मैं इस तरह पैट हूंगी तुझे कोई प्रॉब्लम है क्या चलो भाईया चलिया या जी ये देख लास्टाइम तुने कहा था ना कि मेरी एरिंग तुझे अच्छी लगी थी इसलिए दिल्ली से मेरी कजन आ रहे थी तो मैंने तेरी लिए मंगवाया ये लिए मेरी वोग कहीं बात तुझे अब तक यान है थांक्स इस ओके भाईया सरा ओटो रोको हां ठीक है क्यों क्या हुआ मैं बीच में बैठ जाती हूं तो यहां पर बैठ जा ने ने अभी वही बैठ तू देख मार खाए गया चला जा अगर तुम्हें किसी ने कहा कि तुम ग्रेट हो इंपोर्टेंट हो तो उनके लिए तुम अपना डिसिजन चेंज करती हो हां भाईया चलिए ठीक है जी किदार है तुम्हारा ही रो कितने कब है तू हंड्रेट तू फिप्टी थ्री हंड्रेट थ्री फिप्टी आपरेट थिन सु पचाज नहीं है फॉर हंड्रेट फाइवन्रेट जिए सिक्स हंड्रेट खयाँ करते हैं अब दो करण कर दो कि यह टिंशन मतले है केम अपन लोगी जितेंगे और वो लोग हारेंगे पैसे अपने पास ही आएंगे और तेंगे यह लोग है वीचे चल अब तूजा तूजा बढ़ा गया है चल अब तूजा जा बरूर इस लई तो ही जा यार जल्दी जा ला लिए भरूर का गे यार दिख तेरा भाला आगिया तो वो तेरे लिए ही आता है ना लेकिन मैं उसके लिए नहीं आती हूं तुछ उपेड़िए हाई! वो तुझे हाई कह रहा है वेस्ट कॉलो तुम्हें वेस्पोरो कह रही है अरे मुझे मेरे बारे में ही कुछ नहीं पता उसे ही कुछ कहने के लिए कहो प्लीज उसे रोने को कहो ये रोने को कह रही है दो साल से तु रुला ही रही है और कितने साल पीछे बढ़ना पड़ेगा और बीस साल पीछे पड़ो, और बीस साल पीछे पटने को कह रही है, और बीस साल, उसके बाद उसके पती और बच्चा चुप बैठेगा, यह को तुम दोरो, मार खाऊगी हाँ, चुप बैठो ना, क्या हुआ भाई, गया वो, मैच भी गया, और मेरी विंग भी गई, कितना मारे तो जीतने वाले थे, फोर रंज, सिक्स मारे तो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ना, मैंने सिक्स को ही फिक्स किया है, वन बॉल प्लीज, वो फिक्स हुआ करता है, टार्गेट देखकर ढाल, ताकि उसकी, एकड़ी निकल जाए, गना में आए, लुआ थाए, छृदाब, टाटाए, वास्टार्यक्तॉ यहाँ, हो जगः वैड्वाँ! एहाँ, हो जगो झाए, वास्थità! पिझाए, पाले गले, ताए, बहरए, झाले, वीवाँ! प्रटी करना वे जो उत्व सुड़ है जो करें झार में फूल में पर जो जर करें जो दो फिर इंट है यह यह इन्हीं अमधित प्लापा क्योंद। राकुल यह वी इन्हामधित प्लापा क्योंद। जो फोगा है यह यह सताइज तुरह क्योंद नियां? मेरी रिंग सोरी यार, वो आटो नहीं कल जाती आटो के चेकरें पूरा गेम छोड़के गया, मारो इंसे, मारो हाई ममी, मैंने कितनी बार कहा मुझे ऐसा कह कर मत पुकारो, हाई मा, अभी ओके है न, ठीक है, अच्छा, आपके पती कहां चले गए, नुमें चटका लगाऊं गया, डैडी चले गए क्या मा, है, तो फिर मैं जा रहा हूँ बाए, रुप, दोसा खा कर जा, लाता, तु यही बेट कर खा, यह लीजे, अब है किदर है, वो अंदर है, नाश्ता कर रहा है, कब आता है, कब जाता है, कुछ बता नहीं, कितने साल चले गए, शुरू हो गए, आज कल के बच्चे, कितने प्लैन रहते हैं, स्कूल में पढ़ते समय ही, कौन सी कॉलेज में जाना है, कौन सी जॉब करनी है, सब फिक्स कर लेते है, किसके aims नहीं है, मेरे भी aims है, aims और dreams ने फ़र्क है, जो करना चाहते है, वो dreams होता है, उसे पानी की तेयारी aim, लेकिन चाहते है क्यों है, उसका भी कुछ पर्पस होना चाहिए, अगर पर्पस नहीं हो, तो aim भी नहीं होता, जब भू परपस है और खाना खाना एम है मेरी बुरी जन्दगी तुकान में कुसर गई अखिर आसिल क्या हुआ इस बिजनस से सिर्फ जी सकते हैं कमा नहीं सकते हैं तब से बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स खुल गए छोटी दुकानों को कोई नहीं पूछता मेरी तरह दिन भर दुकान का शड़र उठाकर किसी क्राहक के इंतजार करने से अच्छा है कि इसी लगे हुए ओफिस के केवी ने बैठ कर आराम से जिया जाए कब समझेगा ये पता नहीं वो जरूर समझेगा अभी छोटा बच्चा है ये सब के लिए टाइम होता है जी टाइम आता नहीं लटा टाइम भी जाता है किसका फोन अगया हाँ भूल क्या उखड रहा है प्ते नोच रहा हूं किस पोधे को मेरे पोध। मैं तू नोचेगा क्या जयादा हो गए ज़्या हूं प्लीज यार लाग में फोन करता हूं बाई-बाई-बाई चलता हूं शिक है बाई बाई अरे कोई आजाएगा अरे कैसे कोई दिखेगा अरे चोड़ो मुझे क्या करें तुमारा फोन बच रहा है अरे बजने तो ना तुम किसे से शादी क्यों नहीं कर लेते मेरे पीछे क्यों पड़ेगो आंटी शिवा अच्छा शिवा तुमारा फोन बच रहा है उठाओ ना फिर से वही अब क्या हुआ तेरी बाइक चाहिए अभी नहीं दे सकता हो सकता है बेटा नहीं दे सकता बेटा फिर तो अंकल घर में आ जाएंगे बेटा अंकल कॉन अंकल बे अरे वही अंकल जिसके साथ तुम अभी टाइम पास कर रहे हो बेटा ठीक आ रहा हूं पोन रख मैं दखा Nik कि यां कि यहांक मैं किम तर देखा वेुआ को संद्धार के देखाएप डियुग आदेखा सब्सक्राइप सद्वृर्टंथ और पहुरी थे तुम्हें नहीं देखे पहर किसको पहिर किस कि हम इसको उसको कितनी बार समझाया है मुझे इसे फॉलो करना पसंद नहीं है एक मिन तक घर में पहुन जाओंगी एक सोडा लेना यह कैसी आदी गुरुजी आपकी एज क्या है और आप कैसा काम कर रहे हो क्या क्या यह सब क्या है वरुन को छोड़कर तुमने उस एज वाले आत्मी को कैसे पसंद किया आप अपने आपको यूद समझते हो तो अपने ही उम्र के किसी यूद को देख लीजिए हम जैसी यूद वालों को क्यों वो मेरे डाडी है डाडी क्यों नहीं हो सकता है अरे क्यों नहीं हो सकते हैं हो सकते हैं होना भी चाहिए मतलब हम लोगों ने कभी आंकल को देखा नहीं ना इसलिए कंफूजन हुआ ये तो रोसका ही है सुबह चोटा सा जगडा हुआ और बिना ब्रेक्विस्ट के चलिया इसलिए वो उदास होती है तो वो कुछ भी करते है अपनी बेटी के लिए जाने मेरी मामी के जाने के बाद सारा घर वही संभालते है' he's everything to me वो ठीक है तुमारा इतना इंट्रेस्ट क्यों है ने ने ऐसा को इंटरेस्ट नहीं है फॉलो करते हो ने क्यों फॉलो करूँ तब पल्ली कैं अगर कुछ हुआ ना काट तुनका ने काट देंगे गला हसो बे हसो जोर जोर से हसो तू भी तो दो साल से प्रिती के पीछे पड़ा हुआ है तुझे पसंद नहीं करते फिर भी उसके पीछे लगा हुआ है टाइम वेस्ट कर रहा है एए लड़कियां पसंद नहीं है कहती है तो इसका मतलब पसंद है अगर पसंद है कहती है तो समझा पसंद नहीं है सच में मतलब आंटी कहती है कि तू मझे पसंद हो मतलब वो मुझे पसंद नहीं करती अबे मैंने लड़कियों के बारे में का आंटियों के बारे में नहीं उसमें क्या अंतर है लड़कियां प्यार करके शादी करती हैं लेकिन आंटियां शादी करके प्यार करती हैं तुमने मुझे मुझे मुड़ कर देखा रिती देखो कौन आया है दीदी कैसी है तू हाइ सोना कहां आया तू कितने दिनों के बाद आए दीदी मैं लिख कर देती हूं मेरे बाद इस गाओं में यही ब्यूटी क्वीन होगी जब तुम यहां थी मैं तुमारे साथ सब को शेर करती थी अकिलापन महसूस करती हूं लाड़ी बहुत स्ट्रिक्ट है जब से ममी गई है तब से पिना शुरू कर दिया पिये तो ममी लौट आएगी जब से तुमारी शादी होई है तुम चेंज हो गई हो इससे पहले तुम क बहुत खुश हुँ क्यों जिजाजी खुश नहीं रगते हैं लाइफ में रियाल्टी के साथ साह ten फांटेशी होनी चाहिए फैसे और ऐक्साइटमेंट होना चाहिए लाइफ में प्यार करने वाला सच्चा मर्द होना चाहिए और उस मर्द को प्यार-एक्सप्रिस करना आ जब हम दुखी रहते हैं, तो गोद में लेटा कर थप थपाना आना चाहिए प्रीधी, बिल्कुल ठीक उसी तरह हमारे दिल को समझने वाला, समझाने वाला पती होना चाहिए, उसने हमारी केर लेनी चाहिए, जब हमें बुखार आये, तो डॉक्टर के पास ले जाकर प्रीधी देनी चाहिए, चार लोगों के बीच मान सम्मान करना चाहिए, पती ऐसा होना चाहिए, प्रीधी, बेचारा वापस ज्यूटी पे चड़ गया, बेचारा, जरूर कुछ न कुछ चल रहा है, आज रात न्यू यर सेलिप्रेशिन में आ रही हो, तुम भी आजनो, तुम से बात करनी है, मुझे लाइफटेम प्यार करोके ना, कब तक करोके, एक सेकंड, एक हवता, या पिर एक साल, पूरी सिंदे की भर, मैं दुकान जाकर आथा, ठीक है जी, क्या हो आपको, वरोन, वरोन, क्या हो आपको, पापा, पापा, वरोन, लिफान को पूरत करो चल दी, कि अधानी को नहीं है डॉक्टर लेकिन इंपोर्टन बात है कि अब उन्हें को टेंशन वादी दुबारा स्ट्रोक आया तो डेंशन हो सकता है थैंक यू कुछ नहीं होगा मा कुछ नहीं होगा लॉप टेमिनेशन मार्जिनल यूटिलिटी ये इकोनॉमिक्स में बहुत ही मुख्य चैप्टर है और एक्जामपल अगर एक चमज शक्कर पहली बार खाओ तो वह बहुत मीठा लगता है लेकिन उसके बाद ही दूसरा ले रहा हो तुम मोबाइल में लगी हो अकर पढ़ना नहीं चाहती तो बाहर जाओ हाँ यही रोको यह लो क्या हुआ तुम्हारे दोस्त को फोन किया तो उठा भी नहीं रहा है और मैसेज का कोई रिप्लै नहीं दे रहा वो वरुन के पिता जी हॉस्पिटल में एडमिट है अरे रे क्या हुआ हाँ था चोटा साही था पर वो ठीक है वो बात मुझे बताने से उसका क्या चाहता व क्यों रहे इतनी अंगणाई क्यों ले रहा है और ने के लिए इतना अवरेक्शन करना जरूरी है क्या बिना मतलब की उंगली मत कर वरना तुझ में वह उंगली खुसेड़ दूंगा वालतू की पकवास मत कर ठेल कर दिखा अगर मैं सिंसिरली खेलू तो मुझसे जीत नही किसने मना किए लेकिन अभी दाउं साथ सो कनहीं साथ हजार का का तुझे डायलोंग मारने का बहुत शौक है ना तो अपनी बात पर कायम रहे साथ हजार का दाओं सात हजार है ना यह ले रिंग यह 17000 की है हम जीते तो साथ हजार और अगडर तुम जीते तो सत्रा हजार इसका ब्रीटी का आ हां बोलो ना पुझे फोगा रहा है अरे अच्छा तुम्हें देखना है मैं मैच खेल रहा हूं तुम्हें देखना है अरे मैं मैच खेल रहा हूं बोला ना तुम्हें देखना है पृती ओवर मत करो टैबलेट खालो शाम को मिलता है तुम्हारा नहीं खाऊंगी तुम्हारा नहीं खाऊंगी मैं बोल रहा हूं नो शाम को मिलत हालो, हालो, पृरिती है पृरित लगा सकते हो ना क्या कहा बुखार आया है ना कले लगा लोगी तो तुम्हारा क्या जाएगा प्यारी सोनू बुखार आया है तुहें क्यों आया नहीं बता कम हो जाएगा मैं स्टैंप लगा देता हूं अब तो तुम खुश हो ना जब तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूं वहाँ पर मैच निकल गई होगी लेकिन ठीक है दोस्त है ना सहलेंगे तुम्हें तो बुखार है ना जब तक मैं नहीं आऊँगा तब तक तुम दवा नहीं खाओगी ऐसा ही कह रही थी लो मैं आ गया अब तो तुम खुश हो ना लेकिन उन लोगों ने मेरे भरों से बेट लगाई थी हार गए होंगे लेकिन कोई परवान ही है फ्रेंड्स है ना सहलेंगे फिर तुम क्यों आए तुम ही ने तु बुलाया ज़रूरत नहीं थी जब मैं बुलाती तब ही तुम आते हो मैं ही पागल हूं सोचा था थोड़ पीजिए को शिट बिना मतलब के परीती को हर्ट किया अ है कल उसका बर्थ डेंगल उसे खुष कर दोगा है अफी बर्थ हडें परीती कर दो कर दोंक कर दो प्राइम की शान जा रर छोंक समान कर दो, कर दो, कर दो, कर दो एई कौनो तुम लोग और यहां क्या कर रहे हो है को तुम लोग को यहां क्या काम है पिली के सवाल पूश रहा है हम अंदे किया है हम लोग तुझ बाते कर रहे थे अच्छा तो ऐसे बात करता है तू इज़त से बात करो रेंच पलूस नेरे बाप का नाम क्या है वो भी दंदा चलाता है क्या तुझे इसके साथ कितने में बेजा है ये वारुन इसे मत बढ़ाओ प्लीज सर छोड़ दीजिये हमें हम चले जाएंगे सर चल तुझे इसके सामने मर्दानगी साबित करने के लिए सिर्फ तीन मिनट लगेंगे लेक अजा रतु दे आ एलिजे आना सर आयना सर प्लीज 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 आ JPK रिणि में इसे मह गाव गार्णलागों सैठु प्ली जोलेगे जा में समालों यह-प्ली अचल कुर उआंड किसा जारू चला सोnde बेगें धूजीना चलाड़ आना ही अंकल, भाई अंदरचल, ऐसी बेहुदा हरकत दुबारा की तो याद रखना तुम मेरी बेटी हो, ये भी भोल जाओंगा नेदे, आपसे एक ज़रूरी बात करनी है, अपने बेटे के साथ मेरे खर पर आजा हेलो, प्रिती, आर ये ओके? नो, आम नॉट ओके क्या हुआ? पापा ने एक विष्टदाल के साथ मेरी शानी तरह कर दी है वनून, मुझे बहुत रेजिन हो रही है उतना वक्त नहीं है, तुम मेरे बापा को नहीं जानते हो, वो खुछ भी कर सकते हैं तो फिर क्या करें? कहीं भाग चलते हैं, वरूर प्रिती देखो, मैं शादी करूँगी तो सर्फ तुमसे मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊंगी, वरूर क्या हुआ बेटा, क्या बात है, कुछ नहीं, मा क्या हुआ प्रिती बस नंबर अगर मेरी बेटी को कुछ वातो तुझे माट आलूंगा मैं फिर से कह रहा हूँ अगर आग की बेटी को कुछ हुआ तो आप मुझे नहीं मैं आपको मार ठालूंगा उस समय मैंने उसकी आखों में अपनी बेटी के लिए प्यार देखा था उसका वो तेवर देखकर मेरी बेटी का क्या होगा यह डर मेरे मन में समा गया यह जो कहरा आशाद ही सच है मैंने जो सोचा आशाद वो गलत था मैंने छान बीन की ए निकल प्रिती कहा है माँ प्रिती को क्या हुआ जो हो गया सो हो गया अब तु घर चल प्रिती को क्या हुआ मैं तेरे आगे हाँ जोड़ते हो तु घर चल प्रिती कहा है प्रिती को क्या हुआ सोधाकर इसे घर लेकर जाओ ए प्रिती कहा है मुझे पता है यह सारा ड्रामा आपका ही है क्या किया है क्या करिती के साथ क्या क्या हुआ बाग गई हो हम दोनों को भिना बताय भाग गई तुम्हारे दोस्ट श्रीधर के साथ भाग गई अठारा साल पाला है मैंने उसे और तुने अठारा महीन तक प्यार किया है उसे फिर भी हम दोनों को धोखा देकर भाग गई वो तुम्हें यकीन नहीं हो रहा है न? मुझे भी नहीं हो रहा था एक प्रेमी की तरह तुने अपने प्यार की हिवाज़त की और एक पिता की तरह मैंने उसे विश्वास किया क्या हुआ? भाग गई? पहली बार जिन्दगी में मुझे इतनी तकलीफ हुई है पता हो उसको हाँ यार शिदर ने हम लोग को दोका दिया वो किसी के साथ भी अपनी बास शेर नहीं करता अरे जो अपने दिल की बास शेर नहीं करता वो रिलेशन्शिप की वेलू क्या समझेगा कौन सा मैच? मैच तुमसे बढ़कर है क्या? क्यों? तुम्हें फॉलो करते समों उसने कितना मैच छोड़ा होगा? फिल भी तुम्हारे जैसी गल्फेंड हो तो मैच तो क्या? एक्जाम भी छोड़ सकते हैं? अरे प्रॉब्लम भी उसने ही क्रियेट किया और सौल भी उसने ही किया तेरा प्लान क्या है बाई? बड़ा कुश नसरा रहा ही? हेलो राव जी, पंदरे मिनिट में आप काउंटर चॉक के पास मोचें, तो आप हमारे दोस्त के साथ प्रिती को देख सकते हैं? जब घर में शादी सेटल की, तो उसने सोच रहा है वक्त ही नहीं दिये यार। पापा ने मेरी शादी तय कर दी है वरुन। तुमने देखा तुम मैं तुम्हें अपने दिल में नहीं अपनी बलकों में छुपा कर रखोगा पृती तो फिर तुम्मुझे कहीं और चलो फिर मैं जो कहरा हूं वह करो क्या करो वरुन को फोन। ऐसे आत्मी को तो छोड़ना ही नहीं चाहिए वह कहीं मेरे उसे ढूटकर बगा बगा कर मारना चाहिए तो उसने चीट किया इसका गम नहीं है लेकिन प्रीतिय ने मुझसे चीट किया ऐसा लग रहा है मेरी चांड निकली जारेगा कितना प्यार किया मैंने उससे मजसे चीट करने का उसके दिल में क्याल में क्जी आया था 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 मा, मेरा प्यार सच्छा था इसलिए, वेट रूट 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 तो, वेट रूट रूट रूस रूस रूट यायर यार तेड़ी के learns यारू ulap इधर मेरी हालत भी ठीक नहीं है कि तुझे डड़ी देखना चाहिँ आप यार मुझे ही पृति को देखना है अगर तुने डड़ी को नहीं देख आप यहां मैं उसे अब कभी नहीं देख पाऊंगा अरे यारो चलो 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 चल आंगे हुआ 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 है तुमसे बात किये हुए बहुत वक्त गुसर गया अब अगर तुमसे बात नहीं के कभी नहीं कर पाऊंगा यहीं सोच कर डर लगता है मुझे बिटा मुझे ऐसा लगता है तेरी बात सोचते होगी कि मैं तुमसे नाराज हो लेकिन मैं तुमसे नाराज नहीं हुए बेटा मैंने सोचा था कि मेरा बेटा बड़ा अत्मी बने का बड़ा अत्मी लेकिन लेकिन मैं तुम्हे कवी सपोर्ट नहीं कर पाया बेटा बेकार अत्मी हुए लेकिन बेटा इंसान को दूसरा मोगा मिलना चाहिए ना जीतने वाले को और के किमत अता नहीं होती है और पहरने वाले को जीत की किमत, जो संगर्ष करता है, उसे ही इनकी किमत अता होती है, बिटा, आहारने के बाद जब जीत मिलती है, तो बहुत खोशी होती है, लेकर आहार के सामने जीत, जीत ही होती है, जीत ही होती है, बेचर, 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 कर दो कर दो कर दो जो कर किलु़ा कर दो खाण माँ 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 शौप चा कराता हूँ पापा कहते थे हर व्यक्ति का लाइफ का अपना एक एम होना चाहिए मैं अपने बापा से कहता था हर एम के पीछे कोई परपस होना चाहिए पापा तो चले गए अब मेरे लाइफ का ना कोई एम है और ना ही एम का कोई परपस कुछ भी नहीं जान पाया एवरून ओ सिल्धर धन नजराया कि अवरून फजराया पर रहा है रहा है यह मेरून इंवर भी उताव ऊपसका थाफ प्रफस्टन पर रो यह हम हो आपना पाफसका पाल कर लो एम हो पुछ जाण प्राफसका पाल की ताम है अगर शो जाए हम हुर की ओ़ आग कियो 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 म१र, दो में किया हाँ आग पार दानल सुछ इंट नदियो वोल अक्योड सकत्त पार भार अाह अप्ष। अप्ष। है वोल एसा क्योंगिया हम इसा तोने क्योंगिया प्रिति के लिए क्या, प्रिति के लिए ही क्या, जितना तू प्रिति से प्यार करता है, उतना ही मैं भी प्यार करता हूँ, तू इसी मत ही है, तो तू ने एक्सप्रेस कर दिया, मैं डर पोकूं, नहीं कर भाया, वो बार बार कहती थी तूम पसंद नहीं हो, तूम पसंद नह और मैं इंतजार कर रहा था कि मुझे कब मौका मिलेगा, कभी तो मैं अपने प्यार के बारे में उससे बता पाऊंगा, लेकिन जिस दिन उसने पीछे देखकर तुम्हें आटो से लेटर दिया था, और तुम्हें आई लब यू कहा था, उसी दिन से, उसी पल से, मेरे चार औ और तुम्हें लगा था, सोचा प्यार करके त्याक करने से अच्छा है, क्योंसे ही, बरबाद करके अपने प्यार को हासिल कर लो, तब से, जब भी तुम लोग आपस में मिलते हैं, और तुम दोनों में जो भी डिफ्रेंस से जाथा था, तो मैंने सोचा, प्रिती के लिए प्रिती को भी एसा ही लगा, तुछ अपने फ्रेंडशिप याद नहीं आई, कुछ भी याद नहीं आया, कोई याद नहीं आया, सिर्फ मेरी प्रिती, मेरा प्यार, यह कबसे अपनी कहानी सुना रहा है, और तु पागलो जैसे सुने जा रहा है, डाल दे आर इसको, उसे म मुझे मार डालो, येस, अगर हमने कोई गलती की है, तो वो मेरी है, मतलब, तुम्हें अभी भी कुछ गलत नहीं लग रहा है, कभी नहीं लगेगा, तुम इतनी बदल कैसे गही प्रिती, मैंने क्या गलती की थी, तुम्हें नहीं पता, तुमसे आयले भी केने से पहले, तुम मुझसे लाइफ लॉग प्यार करोगी या नहीं, पूछा था ना मैंने, तुम्हें सोचा कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता, करते हो ऐसा सोचा था, पहले मैं तुम्हारे लिए लाइफ में सबसे इंपॉर्ट पुलीस के सामने अपनी मर्दान की दिखाई तुमने लेकिन उस वक्त मेरे बारे में बिल्कुल नहीं सोचा लेकिन शीधर ऐसा नहीं है वो मेरी साथ शेरिंग केरिंग सिक्यॉरिटी मुझे हर चीज दी और हमेशा देता रहेगा यह वादा भी किया है ठीक है न, इजा एए वन सकंड बन सकंड आप यो अच्छी लगती है तुम्य तुम्हें हो गई की गई यह टैबलेट ले लो उसने दोस्तों को धोका दिया तो क्या तुम्हें धोका नहीं दे गा नहीं क्योंकि उसने अपने फ्रेंस को धोका मेरे प्यार के लिए दिया मुझे पाने के लिए ऐसा किया इसकी खिसक गही है बख्वास कर रही है इसे ही माड़ा लब वो इसे ही रहेगा एए तुरूग जा क्या कहा मैं मैं बदल गया हूँ येस यॉर राइट बस एक छोटा सा करेक्शन है मैं बदला नहीं कि भूल गया था दो साल से पागल कुटे की तरह में तुम्हारे पीछे भागा रिसेैट करके वापस याँ किया तो तुम्हारे में बढ़ाई करे गा तो ही मेरे लिए ग्रेट तो तुम उसके लिए अपना ुप्रेस में चेंज कर देती हो इतनी छोटी सी बाद में भूल गया था जो कोई भी तुम्हारी बढ़ाई करेगा तो तुम तो उसे अपनी दोनों आखे मूंद के पसंद कर लोगी यकिन नहीं होता है गड़ती मेरी है यह यह क्या बोल रहा है तू करेक्ट ही तो बोल रहा हूँ इसे देखो जरा सा भी दुख जरा सा भी दुख नजर नहीं आ रहा है छोड़ो यार अब इसका क्या करें मुझे जीना है तो प्रिती को खुश रहना होगा प्रिती को खुश रखने के लिए इससे जिन्दा रहन होगा यह फ्रेंडशिप में लगा हुआ दाख है छोड़ो यार नरिश्टा मत बिगड़ो अगर यह सोच कर उने मारना सही है तो छे महीने या साथ महीनों में एक असी डिटाइक नहीं बल्कि दिन में हजारों ऐसे डिटाइक हो जाते हैं प्रियतमा तेरा प्यार आबाद रहे और तुख रहे ऐसा फील करने वाले बहुत सारी लोग दुनिया में मिलेंगे इसलिए तो सभी लोग खुश है यार चलो चलते हैं जब लड़की जवान होती है उसके साथ कुछ हो ना चाहिए डर लगा रहता है लेकिन अब वो क्या कर लेगी ये सोचका डरते रहते हैं आई स्कूल से ही कहानी शुरू हो जाती है और जब लड़किया कॉलेज जाना शुरू कर करती रहती है कुछ भी पता नहीं चलता कवी क्या कर अगर लगता है दिन रात हमें बेटी का बाप होने का लाति बहुंते हैं 100% खुश रहती, ये मैं पक्का कह सकता हूँ. वो तुम्हें पूरी तरज से केरिंग, शेरिंग, सिक्यूर्टी देना चाहता था, लेकिन तुम्हें उस पर विश्वास नहीं किया, शक किया उस पर. ये तुम्हें बिल्कुल ठीक नहीं किया. बागे तुम्हारी मर्जी हैं. लाइफ में कुछ बातें भूली नहीं चाहिए. और कुछ बातों को याद भी नहीं रखना चाहिए. प्रीती को भूल जाओ. और मुझे याद रखो. अमेरिका जाना कैंसल. जौब भी कैंसल. तुम, मैं, सासुमा और हमारी गार्मेंट की शॉप. बेसेए. उतना ही. तुम अमेरिका चलि जाओ. नहीं जाओगी. मैं कह रही हुना, चलि जाओ. मैं कह रही हुना मैं नहीं जाओंगी तुम्हें कंप्रोमाइस करने की ज़रूरत नहीं है नहीं मैं कन्विंस हो गई ज़रूरत नहीं देखो मार खाओगे कि तुम्हारे बिहेवियर को लेकर मुझे जरा भी शक नहीं है 100% क्लारिटी के साथ कह रही हूं कुछ भी हो लड़कियां ग्रेट है बॉस अगर अपने लाइफ में लव स्टोरी रहे तो भी वह अपने से प्यार करती है लेकिन अगर वही गर्फ्रेंड की कोई लव स्टोरी हो तो क्या हम उनसे प्यार करेंगे नहीं करेंगे न इसलिए लड़कियां ग्रेट होती है बॉस